जहन साथियों बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपने इस YouTube चैनल पर तो साथियों देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग कुछ भी नहीं पढ़ें अभी तक अभी तक आपकी तयारी बिल्कुल 0 है कितनी है, 0 है फिर भी आप लोग अपने बोर्ट पर इक्षा में भी तो हो लेगन निकल जाओंगे टौपर बढ़ें लेकिन हाँ मैं आपको इतना जरूर बता रहा हूँ कि अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ें और आप इस वीडियो को सुरू से अंति तक देखते हैं, तो जी हाँ, आप 60-70% तो आप लाही सकते हैं, मतलब कि आपको fail तो मैं नहीं होने दूँगा, ठीक है ना, तो इस वीडियो को आप अंति तक देखी और जो भी चीज़े में आपको बता रहा हूँ, उन चीज़ों को आप फॉलो कुझे, ठीक है, तो देखते हैं, देखिए ठीक है, क्या लिखा हुआ है, बोर्ड परिक्षा, बिना कुछ पढ़े, बोर्ड परिक्षा में पास होने की ट्रिक, ठीक है ना, तो बिना कुछ पढ़े बोर्ड परिक्षा में आखिर पास कैसे हो सकते हैं, पांच प्ट्रिक में आपको बताउगा कितने ट्रिक बताबगा कोंच चिक सब्दल ही आपको कोई आपको नहीं कर सकता है एक अरहिए क्ष़श्म लाहे कोनेली कर भी कि वो कौन कौन से ट्रिक हैं जिलकी हेल्प से आप जो हैं फाइनली फ्रेल तो किसी कीमत पर हो ही नहीं सकते देखें डिस्टेंट्स मैं आपको केवल ये ऐसे जादू की तरह बता नहीं रहा हूं मैं आपको पूरा एकदम अच्छे सा समझा रहा हूं देखिए सबसे इंपॉर लग गई वो क्या आपको नंबर देगा नहीं देगा नंबर तो कहने का मतलब यह हें कि आपका पहला इक्सामनेर के ऊपर, वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, क्या होना चाहिए बहुत ही अच्छा होना चाहिए जो पहले इंप्रेशन होना चाहिए, क्योंकि आपने सुना होगा First Impression is Last Impression मतलब पहली बार जो आपका iMPression पढ़ गया Examiner के mind पे सेम वही चीज़ को देखते हुए वो last तक आपकी copy को चेक करेगा तो पहला जो impression पड़ेगा क्योंकि examiner पे ही सब कुछ depend करता है यह मान के चलिए कि ज़्यादा तर चीज़ें examiner पर depend करती है आपको चाहे तो number देगा चाहे तो number नहीं देगा इसलिए जो है आपको थोड़ा पूद examiner की mood की according में चीज़ें करनी होगी उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा चली मैं आपको बताता हूँ वीडियो में देखिए dear students सबसे important चीज़ यह है कि आपको आपका board exam में जब आप बैठेंगे board exam hall में आपको जब आपकी copy मिलेगी जब आपको question paper मिलेगा उसके आपकी copy मिलेगी तो वहाँ पर आपको सब कुछ अच्छे से भरने के बाद आपको क्या करना है देखिए सबसे important चीज़ क्या है आपको कार्ट पीट कहीं नहीं करनी है क्या नहीं करना है कार्ट पीट नहीं करना है कहने का मतलब dear students यह है जब आप copy खोल कर लिखने start करेंगे तो उसमें आपको जगा जगा पर suppose कि मैं कुछ लिखा हूँ और यहाँ पर गोला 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 खुप करेंगे उसको कार्ट दिया ठीक है ना कार्ट दिया उसके बार जब examiner copy खोलेगा तो उसको बिकार सा लगेगा और उसका mood खराब हो जाएग वहीं से वो समझ जाएगा इस बच्चे में कुछ ना कुछ conclusion है इसका मतलब कि इसका 100% सब कुछ clear नहीं है और वो जो है कुछ ना कुछ नंबर आपको जो है कार्टना स्टार्ट कर देगा वहीं से ठीक है ना मैं आपको बताता हूँ इसके आगे की important बात देखी क्या होता है कि examiner के पास में इतना जादा समय नहीं होता है मुश्किल से मुश्किल 2-3 मिनट मिलते हैं उसको आपकी copy को चेक करने के लिए आप लोग खुद से सोचिया कि अगर वो आपके copy का एक एक word पढ़ने लगा तो उसे कितने मिनट लग जाएंगे इतना समय उसके पास में नहीं होता है मात्र 2-3 मिनट का समय होता है जिस बीच में आपके नंबर भी उसको लिखने रहतके हैं जोड़ने रहते हैं और भी थोड़े बहुत फॉर्म से बगार भी थोड़े सा feel करना रहता है उसके बीच में दो मिनट से भी कम का समय मिलता है उसको पूरी आपके copy देखने के लिए तो जल्दी जल्दी से वो पेज बलटता है, एक पेज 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 पर तीन चार पांच सिकरने से बिताता है, उसके बाद आपको नमबर देता चला जाता है examiner, ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप लोग starting की copy के pages में जो है, अगर उसमें ठीक ठाक सा आप neat and clean लिखेंगे, कैसा लिखेंगे आप, एकदम neat and clean मतलब कि आपको neat and clean लिखना है, ठीक है न, neat and clean लिखना है, उसमें पहली बात राइटिंग पर आपको भी सेज ध्यान रखना है, ठीक है, राइटिंग आप बिल्कुल सुन्दर सुन्दर लिखिएगा, और जो है काट पी आपको तब भी नहीं करना है जब आपका कुछ गलत हो जाए, जी हाँ, अगर आपने कुछ लिखना इं-start कियो माली जी इहा पर एक गलती हो गई, उसको आपको काटना नहीं है, जैसा आपने लिखाए, सेम वाइसा आपको रहने दिन है, उसके आगे बढ़ जाना है, ठीक एक्स्ता नंबर काट लेगा। उसके बाद जो आपकी second चीज़ आती है सबसे important, वे बहुत ही जाद मोटे questions होते हैं तो आपको आते रहें तो starting के pages जो होते हैं पहला page दूसरा page तिसरा page इतने के करीब आपको जितना कोशिश कीजिएगा जो आपको questions आ रहा है हो वो लिखिएगा और उसके बाद एक important चीज और मैं आपको दो बता रहा हूं आप उसको highlight कर दिएगेक क्या करेंगे highlight क्या करेंगे you should be highlight करना है highlight कि आपको highlight उन चीजह को करना जो की सही हो जो questions आपके सही हो जो आपका और इसमें important चीज कहाला पैं तो उसके निचे आप on-dolline करदेंगे लग पेंसे रिंप रहा है ज cowboyया उसका सबसे पहले और धिमाग आपकी कार्टविट पे जाएगा तो आपका नभराटने स्टाच कर देगा लीकिन लेकिन अगर उसका धिमाग घिहान आपके अच्छी चीज़ों पे गया जहांपर आपने अंडरलाइन किया हुए है जहांपर आपने लेकिन अगर आप काट पीट कर देंगे, अगर आप टॉपर बच्ची भी रहेंगे, जगा जगा अगर आप काट पीट किये रहेंगे, उसके मन में नेगेटिविटी भर जाएगी, तो वो हो सकते आपका नंबर काट ले, ठीके न, इतना चीज आपको समझ गया, उसकी बाद के चक्कर में मत पढ़िए, हाँ, आप ऐसा कर सकते हैं, आपको जो चौधा पॉइंट है, अगर कुछ ना आए, तो आपको क्या करना है, जी हाँ, ये बिल्कुल इंपोर्टेंट है, अगर कुछ भी आपको आही नहीं रहा है, अगर कुछ ना आए, तो आपको क्या करना है जो भी topic दिया हुआ है उस topic के बारे में आपको ज़्यादा कुछ नहीं पता है आपने याद नहीं किया है question and answer तो उस topic से related आप कुछ भी लिख डालिए जितना आपको कहा गयार है 30 लाइन 40 लाइन जितना मतलब 30 वर्ड 40 वर्ड जितना भी कहा गयार है उसी according आप भरना शुरू कर दीजिए और उस से related कुछ चीज़ें दोर दोर घुमा कर लिख डालिए बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं है उससे जो चीज़ें उससे मिलती जुलती कुछ भी आपको पता हो उसके बारे मे आपको यह चाहिया तो आपको पूरा नम्मर दें करके चलेला ठीक अ तो चीज़ें सबसे करना पोटिंगर को नाお願いします कोई भी प्रशन आपको छोड़ना नहीं है कोई भी प्रेज़न छोड़ना नहीं है कोई भी प्र्हशन छोड़ना नहीं है क्यों देखें Susy इसलिए लिखा हुआ है कोई भी प्रश्ण आपको छोड़ना नहीं है माल लीजे आपको दो घंटे में अपना पेपर कर डाले बचे हुए तीन चार पांच कुस्टन्स है उनको भी आप कर डाले उनको छोड़ना नहीं एक मुझे नहीं आता है चोड़ दें कि वहाँ पर आपको मार्किंग नहीं रहता है तो इसलिए आपको कोई भी प्रस्नि छोड़ना नहीं है और मैं आपको एक सूपर डूपर टीक पर uit आप पढ़ रहोंगे तो अगर पहली बार वीड़ो देख रहे हैं, तो आपके लिए है, यह बार स्कूल pien philosophies बिख्ञान को आपको कुछ इसमें सब कुछ बहंप बनाई हैं छाहां बिज्ञान का वीडियो है गहंटे भर कर अदसरी बनाई हम्ने जिनको केवाल देख आपका passing marks जो है clear हो जाएगा अगर आप लोग पढ़कर pass होना चाहते हैं तब उम्मीद करता हूँ ये 5 जो tricks थी ये आपको पसंद आई होंगे ठीक है ना अगर आप लोग अच्छी अच्छी वीडियो चाहते हैं अपने पढ़ाई से related अपने बोर्ड परिश्या से related तो हमारी चैनल को सब्स्राइब करके रखिए अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो ताकि आपको इसी से related वीडियो आगे भी मिलते रहें ताकि आपकी बोर्ड प्रिप्रेशन जो है अच्छे से चलते रहे ठीक है ना तो मिलते हैं टीर स्टोडेंट्स किसी अन्ने वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद